राधे राधे दोस्तों, क्या आपके पास भी इस तरह की स्टॉल है? तो ये फर्स्ट स्टॉल है फ्रेंड्स, और यहाँ पर इसको मैं एक न्यू ट्रिक के साथ में, पुरानी लेस के साथ में बहुत ही अच्छे तरीका आपको बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया है और अब हम ऊपर से फोल्ड वाली साइड है वहाँ से फ्रेंड्स हम थर्टीन इंच पर इस तरह से देखिए पकड़ लेंगे। आप यहाँ तो इस पर निशान लगा सकते हैं, आप आप इसको पिनअप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इसमें पिन लगा लूँगी ताकि हम आसानी से अपने काम को कर सकें। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इसको पिन करने के बाद में अंदर की तरफ फोल्ड करूँगी। तो फ्रेंड्स कॉर्नर तो हम ऐसे ही रखेंगे और जो हमारा ऊपर की तरफ से है, जो हमारे नेक पर बैक साइड में जाएगा, वहाँ से मैं इसको डेढ़ से दो इंच तक इस तरह से फोल्ड कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो गले के अंदर यानी कि हमारा जो नेक है ये फ्रेंड्स थोड़ा और फ्लफी फ्लफी हो जाएगा और दिखने में भी अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैं इसको सुई धागे की सहायता से ही सिलूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स मशीन से अगर आप इसको सिलते हैं तो इसमें जो धागे हैं वो बाहर की तरफ दिखाई देंगे, दो जो कि अच्छे नहीं दिखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसको आप सुई धागे से सिलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक है और सुई धागे की सहायता से भी बहुत आसानी से ये सिल जाएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और एक कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अब ये देखिए मैंने यहाँ पर सुई धागे से इसको तो मैंने सिल लिया है। अब ये देखिए नेक वाला पोर्शन था उसके नीचे से हम यहाँ पर जो लेस है उसका यूज़ करेंगे। तो मेरे पास एक पुरानी लेस पड़ी हुई थी ब्लाउज़ की बाजू की, तो फ्रेंड्स उसको मैं यहाँ पर लगाऊंगी। आप कोई भी और लेस ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे से भी मैंने इसको दस इंच इस तरह से सुई धागे से ही सिल लिया है। यहाँ पर आप सिलाई मशीन से भी कर सकते हैं क्योंकि ये अंदर की तरफ चली जाएगी और दिखाई नहीं देगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसको सिलने के बाद में अब यहाँ पर हम लेस लगाएंगे। ये लेस फ्रेंड्स मेरे एक ब्लाउज में से बची हुई थी और यहाँ पर मैंने इसको डबल फोल्ड करके यहाँ पर देखिए ये जो हमारा नीचे से हमने पोर्शन सिला है उसके ऊपर हम इसको लगाएंगे। तो इसको मैंने डबल करके इस तरह से सिल लिया है और नीचे से यहाँ पर इस तरह से देखिए जहाँ से हमारा ये नेक है जो शुरू हो रहा है वहाँ पर बीचों बीच में हम इसको इस तरह से रखेंगे और साइड में एक तरफ से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर इसको नीचे से कपड़े को बचा के रखना है ताकि उसमें सिलाई ना लग जाए। तो हम नीचे से कपड़े को हटाते हुए और लेस को इस तरह से बीचों बीच रखते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ पर नीचे की तरफ मैं यहाँ पर देखिए इसको मैं अंदर की तरफ फोल्ड कर दूँगी और नीचे से ये लेस हमारी वी शेप में आ जाएगी, जैसे कि कुर्ते में हम पट्टी लगाते हैं उस तरह से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसी तरह से मैं दूसरी साइड में भी ये सिलाई लगा लूँगी।
फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लेस लगाई है। आप लेस की जगह यहाँ पर साटन रिबन यूज़ कर सकते हैं या फिर आपके पास कोई अच्छा सा फैब्रिक है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं तो वो भी यहाँ पर लग के बहुत अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से लेस को मैंने यहाँ पर लगा लिया और इस तरह से जो हमारा सिंपल सा स्टॉल था उसको हमने देखिए कितना अच्छा लुक दे दिया है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा नेक था जिसको मैंने अंदर की तरफ फोल्ड किया था तो वहाँ पर इसको आप इस तरह से रख सकते हैं और ये बाहर आपको जो कॉलर टाइप में भी शो करेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब मैं इसको आपको डालकर दिखा देती हूँ कि इसका लुक कैसा आ रहा है। आपको आइडिया पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।